Hi guys, welcome back to learning JavaScript series. I hope आपने पिछला वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने लूप शुरू करा और आपको while loop से इंट्रोड्यूस करवाया। आज के वीडियो में हम while की एक वैरायटी के बारे में बात करेंगे जिसका नाम होता है do while. बहुत ही कॉमन इंटरव्यू क्वेश्चन होता है, जैसे if versus switch, बिल्कुल वैसे while वर्सेस do while. तो इस वीडियो में हम दोनों बातें करने वाले हैं, do while काम कैसे करता है और ये while से कैसे डिफरेंट है, and most importantly as a programmer आप कैसे डिसाइड करोगे आपको कहां while और कहां लेना है do while. तो चलिए शुरू करते हैं do while और उसके कुछ एग्जांपल्स। बट इससे पहले कि मैं do while कराऊं, while से एक प्रोग्राम अपन और करते हैं, क्योंकि ये प्रोग्राम बहुत हेल्प करेगा while और do while के बीच का फर्क समझने में। प्रोग्राम वही है जो आपने स्कूल लेवल की मैथ्स में करा होगा। हमें यूजर से एक नंबर लेना है और उस नंबर का अपन को डिस्प्ले करना है फैक्टोरियल। क्या डिस्प्ले करना है? एक नंबर लेना है और उस नंबर का फैक्टोरियल प्रिंट करना है। फैक्टोरियल आई होप आप याद जानते होंगे, एन फैक्टोरियल का मतलब होता है एन से लेकर वन तक के सभी नंबरों का प्रोडक्ट। यानी अगर मुझे फाइव का फैक्टोरियल निकालना है, it's five into four into three into two into one, which turns out to be one twenty. अगर मुझे फोर का फैक्टोरियल निकालना है, it is four into three into two into one, which turns out to be twenty four. ऐसा कुछ कोड मुझे लिखना है, राइट? और इस बात का भी ख्याल रखना है, जो मैथ्स कहती है जीरो का फैक्टोरियल जीरो नहीं होता है, मैथ्स में जीरो का फैक्टोरियल वन होता है। तो मेरे को यूजर से एक नंबर लेना है, उस नंबर की फैक्टोरियल वैल्यू प्रिंट करनी है। अगर वो नंबर जीरो है तो फैक्टोरियल आना चाहिए वन, ठीक है। लूप कौन सा यूज करने जा रहे हैं अपन? लूप अपन यूज करने जा रहे हैं while. फिर अपन आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं अगला loop which is do while. तो चलिए सबसे पहले as usual let's move into our development environment. ये हमारा लास्ट कोड था, इसको करते हैं क्लोज, एक नई फाइल बनाते हैं, बल्कि इसी को सेव एज कर लेता हूं मैं एग्जाम्पल फोर को, है ना। सेव एज करके हो गया हमारा एग्जाम्पल फाइव, ठीक। इसको कर देते हैं क्लोज, टाइटल कर देते हैं चेंज। क्या टाइटल होगा हमारा? अब हमारे कोड का टाइटल हो जाएगा फैक्टोरियल, ठीक है। प्रोग्राम का टाइटल हो गया फैक्टोरियल। यहां पर अपन कर देते हैं a code to calculate factorial, ठीक है। और इसके बाद यहां तक का कोड तो हमारा सेम रहने वाला है, है ना। यूजर से नंबर तो हमें अभी भी लेना है, गॉट इट। अब इसके बाद मैं क्या करता हूं, मैं एक वेरिएबल लेता हूं फैक्ट, जिसको दोस्तों मैं इनिशियलाइज करता हूं विद द वैल्यू वन। कंडीशन क्या बना दूं? कंडीशन मैं बना दूंगा लूप तब तक चलाइए जब तक n की वैल्यू ग्रेटर देन वन है। n कौन है? वो नंबर जिसका मुझे फैक्टोरियल निकालना है। लूप के अंदर जाकर मैं लिखूंगा छोटी छोटी दो लाइनें। पहली होगी fact equal to fact into n, दूसरी होगी n माइनस माइनस। लूप के बाहर आकर मैं कहूंगा document dot write factorial backtick के साथ factorial is dollar followed by the value of the variable fact, backtick closed. एक बार ट्रेस कर लें, फिर देखते हैं कैसे काम कर रहा है ये ब्राउजर विंडो पे। तो सबसे पहले <coughs> सबसे पहले आपका प्रोग्राम स्टार्ट करता है विद टू वेरिएबल्स, एक एन और एक फैक्ट। यूजर से आप नंबर डिमांड करते हो, मान लीजिए यूजर ने आपको नंबर फाइव दिया, फाइव के लिए ट्रेसिंग करते हैं अपन। प्रोग्राम लूप में जाने से पहले फैक्ट की वैल्यू कर देता है वन। कंडीशन टेस्ट होती है while n is greater than one. क्या फाइव ग्रेटर देन वन है? हाँ जी है। कोड लूप में जाएगा, फैक्ट के अंदर आएगा, fact equal to fact into n. Fact की प्रेजेंट वैल्यू है वन, एन की प्रेजेंट वैल्यू है five, one into five, fact will become five. N minus minus n की वैल्यू को फोर कर देगा। क्या फोर भी ग्रेटर देन वन है? हाँ जी है। दूसरी बार लूप में गए, फैक्ट में आया fact equal to fact into n. What is fact? Five. What is n? Four. Five into four, fact will become twenty. N minus minus n को कर देगा थ्री। Got it? थ्री लेकर फिर कंडीशन चेक हुई, क्या थ्री भी वन से बड़ा होता है? हाँ जी होता है। Fact equal to fact into n. Fact अभी कितना है? ट्वेंटी। एन अभी कितना है? Three. Twenty into three, fact will now become sixty. N minus minus n की वैल्यू को रिड्यूस कर देगा, सॉरी इधर सिक्सटी लिखना था, एन माइनस माइनस एन की वैल्यू को रिड्यूस कर देगा थ्री से और एन आ जाएगा टू पे। क्या टू भी ग्रेटर देन वन है? हाँ जी है। फैक्ट के अंदर आएगा fact into n, fact is sixty, n is two, sixty into two, fact will become one twenty. N minus minus n को रिड्यूस करके वन कर देगा, लेकिन वन ग्रेटर देन वन पहले ही कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, बाहर आ जाएँगे। क्या प्रिंट होगा फैक्ट की जगह? फैक्ट की जगह प्रिंट होगा एक सौ बीस। करेक्ट। अब आप वीडियो पॉज करके सोचिए और मुझे बताइए, क्या ये जीरो के लिए वन देगा? क्या ये प्रोग्राम इतना एफिशिएंट, इतना केपेबल है कि जीरो के लिए वन दे दे? बिल्कुल देगा। देखिए कैसे देगा ये जीरो के लिए वन। इसको समझने के लिए मान लीजिए यूजर ने एन में आपको जीरो दिया, ठीक है। प्रोग्राम लूप में जाने से पहले फैक्ट के अंदर क्या डाल देगा? प्रोग्राम लूप में जाने से पहले फैक्ट में वन डाल देगा। कंडीशन टेस्ट होगी while n is greater than one. What is n? N is zero. क्या जीरो वन से बड़ा होता है? क्या जीरो वन से बड़ा होता है? नहीं होता है। कंट्रोल लूप में जाएगा ही नहीं, सीधे डॉक्यूमेंट डॉट राइट पे जंप करेगा और क्या प्रिंट कर देगा? फैक्ट की इनिशियल वैल्यू जो हमारे केस में है वन। यानी मुझे कोई एक्स्ट्रा कंट्रोल स्टेटमेंट नहीं लगाना पड़ा। वाइल ने मेरे लिए जीरो भी हैंडल कर लिया, जीरो से बड़े नंबर भी हैंडल कर लिए। अब अगर इस कोड को अपन एग्जीक्यूट करते हैं, यूजर से मांगा गया नंबर, मान लीजिए यूजर ने इनपुट में डाला फाइव, तो आउटपुट में आपको मिलेगा फैक्टोरियल इज 120। यूजर ने इनपुट में डाला फोर, फैक्टोरियल इज 24। यूजर ने इनपुट में डाला जीरो, कोड कहेगा फैक्टोरियल इज वन, जैसा कि कहना चाहिए जो मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट होता है। ठीक, तो ये हुई बात while loop और उसके छोटे से एग्जाम्पल फैक्टोरियल की। अब बात करते हैं लूप की वैरायटी में next very very popular loop के बारे में, जिसका की नाम होता है do while. सबसे पहले फ्रेंड्स अपन do while का बेसिक सिंटेक्स देखते हैं क्या होता है। Do while में शुरुआत आप डू से करते हैं। कौन है डू? डू अपने आप में एक कीवर्ड है।
डू के बाद गौर कीजिएगा, ब्रेस ओपन करते हैं, ब्रेस के अंदर लूप की बॉडी लिखते हैं, लूप की बॉडी के बाद वाइल लिखते हैं, वाइल के बाद पैरेंथेसिस में कंडीशन लिखते हैं और याद से, याद से इस कंडीशन के एंड में एक सेमीकोलन लगाते हैं। ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। Got it? अब आपसे अगर मैं पूछूँ दिखने में आपको वाइल और do while में क्या-क्या फर्क दिख रहे हैं दिखने में विजुअली, तो आपका जवाब होगा दो फर्क दिख रहे हैं। पहला फर्क, वाइल में रिकॉल करिए जो कंडीशन होती है वो स्टार्टिंग में होती है, होती है ना, यहाँ कंडीशन लिखते हो ना आप, do while में कंडीशन एंडिंग में होती है। दूसरा फर्क, वाइल के वाइल के बाद, वाइल के वाइल के बाद सेमीकोलन नहीं आता, लेकिन do while के वाइल के बाद सेमीकोलन इतना इंपॉर्टेंट है कि उसका लगाना सिंटेक्स का पार्ट है, नहीं लगाते हैं तो कोड एग्जीक्यूट नहीं होगा। हालाँकि प्रिटियर लगा देगा, बट अगर मान लीजिए हमारे पास कोड फॉर्मेटर नहीं होता और हम सेमीकोलन वाइल में नहीं लगाते do while के वाइल में, तो कोड दे देता एरर। ये सेमीकोलन इतना इंपॉर्टेंट है। तो लिखने में क्या फर्क हुआ? लिखने में दो फर्क हुए, वाइल में कंडीशन स्टार्टिंग में, do while में एंडिंग में। वाइल में सेमीकोलन नहीं लगाते वाइल के बाद, do while में लगाते हैं। ये तो हुआ फर्क लिखने का। अब दोस्तों चलने के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट फर्क है। क्या फर्क है, गौर कीजिएगा, क्योंकि do while में एंट्री पॉइंट पे कोई कंडीशन होती ही नहीं है। तो गौर करिएगा, कंट्रोल सीधा डू के बॉडी के अंदर जाएगा, डू की बॉडी के अंदर जाएगा, बॉडी को चलाएगा, बॉडी चलाने के बाद कंडीशन को पढ़ेगा फॉर द फर्स्ट टाइम। अगर पता चला कंडीशन ट्रू है तो लूप सेकंड इटरेशन लेगा, अगर पता चला कंडीशन फॉल्स है लूप सेकंड इटरेशन नहीं लेगा। दोबारा फ्लो सुनना बहुत ध्यान से। Do while में क्योंकि एंट्री पॉइंट पे कोई कंडीशन है ही नहीं, कंट्रोल सीधी एंट्री मारेगा डू ब्लॉक के अंदर, डू ब्लॉक के अंदर जाकर लूप की बॉडी को रन करेगा, लूप की बॉडी को रन करने के बाद वाइल में कंडीशन चेक करेगा, क्योंकि कंडीशन ट्रू होगी तो लूप दोबारा चलेगा, पर अगर कंडीशन फॉल्स होगी दोबारा नहीं चलकर आगे बढ़ जाएगा। लेकिन आपने नोटिस करा हो कुछ भी परिस्थिति हो, कंडीशन ट्रू या फॉल्स कुछ भी हो, ये बात पक्की है ना कि लूप कम से कम एक बार तो चलेगा ही चलेगा, क्योंकि इसकी बॉडी या इसका सिंटेक्स ही ऐसा है कि बॉडी पहले चलती है, कंडीशन चेक होती है बाद में। इसलिए कुछ भी हो जाए do while is going to execute at least one time. और इस बात को अपन एक छोटे से एग्जाम्पल से समझते हैं, जबकि वाइल में क्या होता है, वाइल हो सकता है एक बार भी ना चले अगर कंडीशन पहली बार में उसकी हो जाती है फॉल्स। अब ये बात मैं कैसे कह रहा हूं, इसके लिए चलते हैं अपन वीएस कोड में और बात को करते हैं ऑब्जर्व। सबसे पहले मैं do while में दोस्तों वो एग्जाम्पल लेता हूं जो हमने वाइल में भी बनाया है। ये हो गया हमारा फिफ्टींथ चैप्टर और fifteenth folder. Let's call the title as do while loop. और मैं वाइल में ये वाला जो कोड है ना, कौन सा वाला, ये वाला कोड, इसको कॉपी करके ले चलता हूं और इसी को बनाते हैं यूजिंग do while. फिर आपको मैं डिफरेंस बताऊंगा। तो this is our example one, example one dot H T M L.
ठीक है, इसको पेस्ट कर देते हैं, a code to display ten numbers, ये हमारा ये कोड हो गया, ठीक, प्रिंटिंग टेन नंबर्स, ये हमारा टाइटल हो गया, ठीक। और इस कोड को मैं क्या करूँगा, अब ये जो वाइल वाला पार्ट है इसको कट करके यहाँ डू लगा देता हूँ और यहाँ लगा देता हूँ वाइल, और लास्ट में क्या लगाना है, लास्ट में याद से लगाना है अपन को एक सेमीकोलन। गॉट इट? पहले इस कोड को जैसा दिख रहा है बिल्कुल वैसा मेरे साथ आप ट्रेस करो। तो प्रोग्राम स्टार्ट होता है आपका by initializing I with the value one. ध्यान से देखना, ठीक है। कंट्रोल सीधे डू में जाता है, डू में जाकर स्क्रीन के ऊपर प्रिंट कर देता है वन। आई प्लस प्लस आई की वैल्यू को टू कर देता है। अब JavaScript चेक करेगी क्या two less than equal to ten है, क्योंकि two less than equal to ten है, कंडीशन ट्रू है, ट्रू होने पर दोबारा से लूप बॉडी रन होगी। ये ट्रू होने का पाथ दिखा रहा हूँ मैं आपको। ट्रू होने के बाद दोबारा बॉडी रन होगी, क्या प्रिंट होगा, टू प्रिंट होगा। आई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आई की वैल्यू थ्री हो जाएगी। क्या थ्री भी less than equal to ten है? हाँ जी है। फिर से बॉडी रन होगी, स्क्रीन पे प्रिंट करेगा थ्री, फिर कंट्रोल आई को कर देगा प्लस प्लस और ये हो जाएगा फोर। क्या फोर भी less than equal to ten है? हाँ जी है। फिर लूप की बॉडी रन होगी, फोर प्रिंट होगा, आई प्लस प्लस आई को कर देगा फाइव। क्या फाइव भी less than equal to ten है? हाँ जी है। फिर लूप इटरेट होगा, फाइव प्रिंट होगा, आई हो जाएगा सिक्स। ऐसे करते करते दोस्तों इसका आउटपुट आपको मिलेगा अप टिल टेन, मिल जाएगा ना, ठीक है। अब टेन पे प्रिंट होने के बाद आई प्लस प्लस आई को कर देगा इलेवन, इलेवन पे कंडीशन हो जाएगी फॉल्स, ठीक है। पहले इतना चला के देख, और आउटपुट में कोई डिफरेंस आपको नहीं दिखेगा। आपको याद हो तो वाइल वाला भी इस केस में वन टू टेन प्रिंट कर ही रहा था। डिफरेंस फ्रेंड्स आपको अब दिखेगा। सपोज करिए मैंने आई को यहाँ पर इलेवन कर दिया, सपोज करिए आई को इलेवन कर दिया। अब एक काम करते हैं, अपन पैरेलली वाइल वाला कोड भी खोल के रखते हैं। ये हमारा वाइल वाला कोड है, ठीक है। वाइल में मुझे बताइए अगर मैंने आई को इलेवन कर दिया तो क्या ये लूप चलेगा? नहीं चलेगा ना। आउटपुट आएगा नहीं आएगा ना, यानी स्क्रीन पड़ी रहेगी बिल्कुल ब्लैंक। देखिए ध्यान से, सही कह रहा हूँ, स्क्रीन बिल्कुल ब्लैंक है, कोई आउटपुट नहीं आ रहा है। लेकिन do while में आपने नोटिस करा, अगर मैंने आई को इलेवन कर भी दिया है तो मुझे कम से कम इलेवन तो मिल ही रहा है। क्यों मिल रहा है? आई होप आप समझ रहे होंगे। इसलिए मिल रहा है क्योंकि लूप की बॉडी चल पहले रही है, कंडीशन की चेकिंग कर रही है बाद में। तो आई में इलेवन तो है ही, इलेवन तो प्रिंट हो ही गया, आई ट्वेल्व हो गया, twelve less than equal to ten condition false है, लूप दोबारा नहीं चला, लेकिन एक बार उसने आपको इलेवन प्रिंट करके दे दिया। इसका मतलब हर उस प्रोग्राम के लिए do while best choice है जहाँ लूप बॉडी में लिखा गया कोड मुझे कितनी बार चलाना है, कम से कम चलाना है मुझे उसे एक बार, राइट। अब अगला जो एग्जाम्पल मैं आपको कराने जा रहा हूँ वो कुछ ऐसी ही डिमांड कर रहा है। देखिए पढ़िए Assignment और बताइए क्या करने वाले हैं। टास्क ये है कि हमें यूजर से नंबर लेते जाना है, लेते जाना है, लेते जाना है, तब तक जब तक यूजर अपन को जीरो नहीं देता। जैसे ही वो जीरो देगा, मैं चाहूँगा हमारा प्रोग्राम रुक जाए, नंबर लेना बंद कर दे और जीरो के पहले दिए गए सभी नंबरों का सम और उनका एवरेज डिस्प्ले करे। जैसे मान लीजिए यूजर ने मुझे पहला नंबर फाइव दिया, प्रोग्राम कुछ ना करे, अगले नंबर का वेट करे, अगला नंबर उसने सेवन दिया। प्रोग्राम कुछ ना करे, तीसरे नंबर का वेट करे, तीसरा नंबर उसने थ्री दिया। आप प्रोग्राम चौथे नंबर का वेट करे, चौथा नंबर यूजर ने जीरो दिया, जीरो दिया मतलब अब नंबर लेना बंद। इन तीनों को जोड़कर इनका सम दिखा दे, कितना हो रहा है इनका सम, सम हो रहा है इनका पंद्रह, और इन तीनों का एवरेज दिखा दे, कितना हो रहा है पंद्रह अपॉन तीन, एवरेज हो रहा है फाइव। ये करना है अपन को। यूजर जितने मन करेगा उतने नंबर देगा, उन नंबरों को हमें ऐड करते जाना है, करते जाना है, करते जाना है, जीरो पे रुक जाना है, और जितने नंबर आए उनका सम और एवरेज दोनों दिखाना। करेक्ट? तो चलिए शुरू करते हैं और राइट इस कोड को इंप्लीमेंट करते हैं with the help of do while loop. अच्छा, ये do while के लायक क्यों है? बिल्कुल है, क्योंकि कम से कम मुझे यूजर से एक बार नंबर लेकर उसको ऐड करके जीरो में दिखाना ही है। कम से कम एक नंबर तो मुझे यूजर देगा, भले ही वो नंबर जीरो ही क्यों ना हो। करेक्ट? वेरी गुड। तो अब इस कोड को सेव करते हैं। This are example one, ये do while का एग्जाम्पल वन है, वाइल को क्लोज कर दिया जाए और इसको करते हैं सेव। और क्या करने वाले हैं अपन, एग्जाम्पल टू में अपन करने वाले हैं sum. So a code to display sum and average of numbers, sum and average. ठीक है, टाइटल डाल देता हूं सम एंड एवरेज, ये हमारे कोड का टाइटल हो गया एंड एवरेज। ठीक, अब अंदर का कोड आप वीडियो पॉज करो, लिखो और फिर मेरे सॉल्यूशन से अपना सॉल्यूशन मैच करो। सबसे पहला काम, let n is equals to number, bracket के अंदर प्रॉम्प्ट हमेशा की तरह एंटर अ नंबर, ये यूजर को अपन ने कहा। यूजर ने जो दिया वो अपन ने रिसीव कर लिया हमारे वेरिएबल एन में। अब हमें एक वेरिएबल चाहिएगा जिसको हम लोग नाम दे रहे हैं दोस्तों सम। सम इक्वल टू अपन कर रहे हैं जीरो। Got it? अब प्रॉब्लम ये है, अगर मैंने सम में एन को ऐसे ऐड कर दिया तो ये कोड मेरा एक ही नंबर लेगा, है ना। मुझे तो बार बार नंबर लेने, मल्टीपल नंबर लेने, तो मुझे एक काम करना चाहिए, मुझे ये वाला पार्ट डाल देना चाहिए डू ब्लॉक के अंदर। क्यों डाल देना चाहिए डू ब्लॉक के अंदर? क्योंकि मुझे यूजर से नंबर लेते चलना है, लेते चलना है तब तक जब तक वो मेरे को जीरो ना दे। तो फिर नंबर तो बार बार लेना हुआ, राइट। लेकिन सम वाला जो वेरिएबल है वो अपन बाहर रखेंगे क्योंकि अपन को उसके अंदर वैल्यू ऐड करते जाना है। ठीक है, अब मैं क्या करूंगा, अब मैं इसके बाद लिखूंगा sum equal to sum plus n, ये सम के अंदर एन ऐड हो गया, ब्रेस बंद करूंगा, ब्रेस बंद करके कंडीशन दूंगा कब तक चलना है, तब तक चलना है जब तक एन जीरो ना हो जाए। So while n is n small वाला, while n is not equal to zero. अब ये मेरा लूप क्या करेगा, ये नंबर लेते जाएगा, लेते जाएगा तब तक जब तक यूजर अपन को जीरो नहीं देता है। बाहर आकर अगर मैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट करूं तो डॉक्यूमेंट डॉट राइट से मैं डिस्प्ले करा दूंगा सम, तो मैं कहूंगा document dot write backtick sum of all the numbers is dollar followed by sum. लेकिन आपने क्वेश्चन ध्यान से देखा था ना, मुझे सम के साथ साथ और क्या चाहिए? मुझे सम के साथ साथ एवरेज चाहिए। अब एवरेज के लिए क्या करना पड़ेगा? सम को डिवाइड करना पड़ेगा उतनी वैल्यूज से जितनी यूजर ने इनपुट की हैं। और यूजर ने कितनी वैल्यूज इनपुट की हैं, इसके लिए मुझे एक काउंटर चाहिएगा। यस, तो मैं एक काउंट ले लेता हूं दोस्तों, जिसको मैं इनिशियलाइज करता हूं विद जीरो, और जितनी बार मेरा ये स्टेटमेंट रन होगा उतनी बार दोस्तों मैं काउंट को कर देता हूं प्लस प्लस। Got it? चलिए अब इस कोड को करते हैं ट्रेस, ठीक है। फिर देखिएगा इस कोड के अंदर मुझे क्या चेंजेस और इंप्रूवमेंट करने चाहिए। तो प्रोग्राम स्टार्ट होता है विद थ्री वेरिएबल्स, एक काउंट जिसको मैं सी बता रहा हूं, स्टार्टिंग वैल्यू जीरो, एक वेरिएबल सम स्टार्टिंग वैल्यू जीरो, और एक वेरिएबल हमारा एन है। यूजर ने सबसे पहले आपको एन में फर्स्ट नंबर दिया, फर्स्ट नंबर यूजर ने आपको दिया, मान लीजिए वो नंबर हमारा है एन की तरफ, यूजर की तरफ से वो एन वैल्यू आ रही है फाइव। ओके, सम के अंदर आ जाएगा सम प्लस एन, तो दोस्तों सम हो जाएगा zero plus five five. Count plus plus, count की वैल्यू को जीरो से बढ़ाकर वन कर देगा, सही है, क्योंकि एक नंबर इनपुट हुआ। कंडीशन टेस्ट होगी while n is not zero, what is n? N is five, five zero नहीं है, नहीं है। लूप दोबारा घूमा, यूजर ने आपको दूसरा नंबर दिया, दूसरा नंबर यूजर ने आपको क्या दिया, मान लीजिए दूसरा नंबर उसने आपको थ्री दिया। प्रोग्राम सम पे गया, सम प्लस एन करा, सम हो गया five plus three that is eight, count बढ़कर वन से इंक्रीमेंट होकर टू पे चला गया। कंडीशन टेस्ट हुई, n is not zero, yes it is not zero, n की वैल्यू थ्री है, थ्री जीरो नहीं होता। लूप दोबारा घूमा, तीसरा नंबर यूजर से मांगा, मान लीजिए यूजर ने तीसरा नंबर आपको सात दिया, seven, sum equal to sum plus n, n को सम को कर देगा एट प्लस सेवन फिफ्टीन, पंद्रह हो जाएगा sum. Count plus plus, count की वैल्यू को बढ़ाकर थ्री पे ले जाएगा। कंडीशन टेस्ट होगी while n is not zero, yes n is not zero, n is seven. Loop चौथी बार घूमा, यूजर ने आपको इस बार नंबर दिया, मान लीजिए जीरो, स्टॉप करना है उसको, उसने जीरो दे दिया। जैसे ही वो जीरो देगा सम में कोई फर्क पड़ेगा नहीं, क्योंकि फिफ्टीन प्लस जीरो फिफ्टीन ही होता है। काउंट जरूर बढ़कर हमारा फोर हो जाएगा। N not equal to zero, condition हमारी हो जाएगी फॉल्स, क्योंकि एन की वैल्यू जीरो है। बाहर आ जाएंगे। अब नोटिस करिए सम पंद्रह है, नंबर क्या क्या थे, एक नंबर फाइव था, एक थ्री था, एक सेवन था, राइट। तो इन तीनों का सम हमें पंद्रह मिल ही रहा है, जो हमें सम से मिल रहा है। एवरेज के लिए क्या करा जाए, सिंपल है, सम को डिवाइड कर दिया जाए काउंट की वैल्यू से, बट एग्जैक्टली बोलूं तो काउंट की नहीं, काउंट की वैल्यू से एक कम से। क्यों? क्योंकि जो यूजर ने जीरो दिया है वो तो हमारी टर्मिनेशन, टर्मिनेटिंग वैल्यू है ना, उस वैल्यू को हम ऐड करने के लिए थोड़ी यूज कर रहे हैं, गॉट it. इसलिए अपन को डिवाइड किससे करना चाहिए, सम को अपन को डिवाइड करना चाहिए काउंट माइनस वन से, ताकि एवरेज प्रॉपर आए। तो एक काम तो मैं ये करूं अपने कोड में कि मैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट लिखता हूं, इस डॉक्यूमेंट डॉट राइट को कर लेते हैं अपन कॉपी, और यहां क्या लिख देते हैं, डॉक्यूमेंट डॉट राइट, सम की जगह लिख देता हूं average of all the numbers is dollar sum divided by parenthesis में काउंट माइनस वन। काउंट कितना था हमारा फोर, काउंट माइनस वन हमारा हो जाएगा थ्री, फिफ्टीन अपॉन थ्री हमें एवरेज मिल जाएगा फाइव। बट दोस्तों इस कोड में एक दूसरी प्रॉब्लम और आएगी। क्या दूसरी प्रॉब्लम आएगी? ये जो आपने एन बनाया है ना, ये एन आपने डू ब्लॉक के अंदर बनाया है। और गौर करिएगा, जब कोई चीज डू ब्लॉक के अंदर लेट कीवर्ड से बनती है तो वो इस ब्लॉक का लोकल वेरिएबल हो जाता है। मैं पढ़ाऊँगा आपको आगे फंक्शन चैप्टर में लोकल वेरिएबल्स क्या होते हैं, बट अभी समझ लीजिए जो किसी कर्ली ब्रेस के अंदर बन रहा है वो उस कर्ली ब्रेस का लोकल वेरिएबल हो जाता है, और जो लोकल चीजें होती है ना वो अपने ब्लॉक के बाहर एग्जिस्ट नहीं करती। तो JavaScript इस एन को देखकर आपको एरर देते हुए बोल देगी कि एन मुझे मिल ही नहीं रहा है ना। तो पहले इस गलत कोड को चलाता हूँ, फिर आपको इसके दो प्रोबेबल सॉल्यूशंस दिखाता हूँ। जैसे मैं इस कोड को रन करूँगा, क्योंकि JavaScript इंटरप्रेटेड लैंग्वेज है तो अभी वो वाइल तक तो पहुँची नहीं है, तो मेरा पहला पार्ट चला, मैंने नंबर दिया फाइव और अब मेरे कोड में आ जाएगी एरर। बंद हो गया ना कोड चलना। कंट्रोल शिफ्ट आई से कंसोल पे जाकर चेक करिए, मुझे कहा जा रहा है एन इज नॉट डिफाइंड। क्यों? क्योंकि मैंने एन को कहाँ बना रखा था, मैंने एन को बना रखा था डू ब्लॉक के अंदर। अब इसको ठीक करने के दो सॉल्यूशंस हैं। पहला सॉल्यूशन, आप इसे यहाँ से हटाइए और ये जो एन है ना इसको डू ब्लॉक के ऊपर डिक्लेयर कर दीजिए। एक सॉल्यूशन आपके प्रोग्राम का ये है। सेव करिए, चलाइए, the code should work perfectly fine. तो मैंने इनपुट दिया फाइव, मैंने इनपुट दिया थ्री, मैंने इनपुट दिया सेवन, मैंने इनपुट दिया जीरो। प्रोग्राम ने क्या दिखाया, sum of all the numbers is fifteen, और साथ में मुझे कहा काउंट, इससे तो मेरी स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, काउंट, ठीक है। प्रोग्राम ने कहा sum of all the numbers is fifteen और मुझे एवरेज परफेक्ट मिलना चाहिए, तो फाइव एक बार फिर चलाते हैं, थ्री और फॉलोड बाय सेवन और फॉलोड बाय जीरो, तो मुझे मिल रहा है सम पंद्रह और एवरेज इनका फाइव है, ठीक है। एक सॉल्यूशन तो ये है कि आप एन को ऊपर डिक्लेयर कर दें। दोस्तों एक सॉल्यूशन और है, और वो सॉल्यूशन है कि आप एन को डिक्लेयर कर दें वेर कीवर्ड के साथ। वेर और लेट का डिफरेंस अभी हमने नहीं पढ़ा है, बस हमने इतना ही पढ़ा है, वेर पुराना कीवर्ड है, लेट नया कीवर्ड है, लेट ई एस सिक्स ने दिया है। इनमें एक फर्क और है, और वो फर्क यह है कि वेर अपने ब्लॉक के बाहर भी एक्सेस हो जाता है, जबकि लेट उसी ब्लॉक के अंदर अवेलेबल होता है जिस ब्लॉक में आपने इसको डिक्लेयर करा है। इसको और डिटेल में समझाऊँगा मैं, क्योंकि अभी मैंने आपको पूरे तौर पे ब्लॉक भी नहीं समझाया क्या होता है, स्कोप वर्ड के बारे में हमने कोई बातें नहीं करी है, बट जब आगे करेंगे तो ये डिफरेंस आपको और क्लियर हो जाएगा। अभी के लिए याद रख लीजिए, वहाँ वेर लगा देंगे तो भी आपकी दिक्कत दूर हो जाएगी। कैसे? इसको सेव करते हैं, सेव करने के बाद इसको रन करते हैं। <clears throat> अब चेक करिए, मैंने कहा फाइव, नोटिस करा वाइल चल गया ना, एन मिल गया। उसके बाद मैंने कहा थ्री, उसके बाद मैंने कहा सेवन, उसके बाद मैंने कहा जीरो, प्रोग्राम मुझे दिखा देगा सम फिफ्टीन है और एवरेज इसकी वैल्यू का आ रहा है फाइव। इसका मतलब वेर को अगर डू में डिक्लेयर करा तो वो डू के बाहर भी मिल जाता है। Very very important difference between let and var. जबकि लेट को डू में करा तो लेट बस डू तक सीमित होकर रह जाएगा, वो डू के ब्लॉक के बाहर आपको एक्सेस होने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा सम ऑफ द नंबर्स का do while का वर्जन। अब दोस्तों हमने एक फैक्टोरियल प्रोग्राम बनाया था, किससे बनाया था अपन ने? वाइल से। इसको एक बार do while से ट्राई करते हैं, तो आपको एक और बार डिफरेंस बहुत अच्छे समझ में आएगा between while and do while. तो क्या करा जाए, एक और नया एग्जाम्पल लेते हैं।
This is our example three और हम क्या बनाने जा रहे हैं? हम बनाने जा रहे हैं फैक्टोरियल वाला कोड। तो मैं क्या करता हूँ, वाइल वाला कोड उठाता हूँ, फैक्टोरियल वाला। इसीलिए मैंने वाइल वाला फैक्टोरियल का कोड इस एग्जाम्पल में आपसे डिस्कस करा। इसको सेव करता हूँ और इसको अपन लेकर चलते हैं अपने do while वाले के। तो यहाँ पर अपन इसको कर देते हैं क्लोज, ठीक है, और उसके बाद इसको भी कर देते हैं क्लोज। एग्जाम्पल थ्री में इसको लाकर कर देते हैं पेस्ट, ठीक है। कोड को मैं कुछ नहीं कर रहा हूं, सिंपली do while में कन्वर्ट कर रहा हूं, और वो करने के लिए यहां डू लगा देता हूं और लास्ट में आकर लगा देता हूं वाइल और दे देते हैं एक सेमीकोलन। अब आप ध्यान से वीडियो रोककर देखकर मुझे दोनों सवालों के जवाब दीजिए, राइट। क्या ये प्रोग्राम फाइव के लिए वन ट्वेंटी दिखाएगा और क्या ये प्रोग्राम जीरो के लिए वन दिखाएगा? दोनों के लिए चेक करिए और फिर वीडियो को कंटिन्यू करिए। सबसे पहले देखते हैं क्या ये प्रोग्राम फाइव के लिए वन ट्वेंटी दिखाएगा। आपका क्या कहना है, दिखाएगा कि नहीं दिखाएगा? फाइव के लिए वन ट्वेंटी दिखाएगा, बिल्कुल दिखाएगा। कैसे? प्रोग्राम एन के अंदर वैल्यू रिसीव कर रहा है फाइव, फैक्ट के अंदर वैल्यू रिसीव कर रहा है वन। डू के अंदर जाएंगे, फैक्ट के अंदर आएगा fact equal to fact into n. Fact one है, एन फाइव है, वन इंटू फाइव कितना होता है? परफेक्ट फाइव होता है। एन माइनस माइनस एन को कर देगा फोर। कंडीशन टेस्ट होगी फोर ग्रेटर देन वन। क्या फोर वन से बड़ा होता है? जी हाँ होता है। लूप दोबारा चलेगा, फैक्ट में फाइव है, एन में फोर है, पांच इंटू चार फैक्ट हो जाएगा बीस। वेरी गुड। उसके बाद एन माइनस माइनस एन को थ्री कर देगा। क्या थ्री भी वन से बड़ा है? हाँ जी है। लूप फिर घूमा, फैक्ट के अंदर बीस है, एन के अंदर तीन है, फैक्ट हो जाएगा साठ, sixty. N minus minus n को कर देगा two. Is two also greater than one? Yes it is. Loop फिर घूमा, फैक्ट के अंदर है सिक्सटी, एन के अंदर है two, sixty into two will get a one twenty. ठीक, एन माइनस माइनस एन की वैल्यू को कर देगा वन। क्या वन ग्रेटर देन वन है? नहीं, नहीं होता। बाहर आ गए, फैक्ट प्रिंट हो गया, फैक्ट की जगह अपन को मिल गया एक सौ बीस, जो फाइव का फैक्टोरियल है। तो फाइव पे तो ये बढ़िया चल रहा है, ठीक है। अब ये बताइए क्या ये जीरो पे अपन को वन देगा? नहीं देगा, बिल्कुल नहीं देगा। कारण देखिए, एन में अगर जीरो आता है, प्रोग्राम ऑलरेडी फैक्ट में वन रख रहा है, डू के अंदर चले गए, fact equal to fact into n चला। What is fact? One. What is n? Zero. What is one into zero? One into zero will give us zero. N minus minus n को माइनस वन कर देगा। लूप रुक जरूर जाएगा minus one greater than one के फॉल्स होने पर, पर दोस्तों बाहर आकर जब ये फैक्ट प्रिंट करेगा तो फैक्ट की वैल्यू दिखाएगा जीरो, जो कि आनी चाहिए वन, है ना। इसको चला के देखते हैं और फिर देखते हैं इसको दूर कैसे करेंगे। तो मैंने पेज रन करा, ठीक, प्रोग्राम ने कहा नंबर दो, मैंने कहा फाइव। प्रोग्राम ने कह दिया इसका फैक्टोरियल तो एक सौ बीस है, बहुत बढ़िया। प्रोग्राम दोबारा रन करा, जीरो, इसका फैक्टोरियल जीरो है। क्या करा जाए अब? अब इस प्रॉब्लम के दोस्तों दो सॉल्यूशन है। एक सॉल्यूशन को आप Assignment के तौर पे यूज करना, एक सॉल्यूशन मैं आपको दे रहा हूं। एक सॉल्यूशन दोस्तों इसका यह है कि मैं इस डू के अंदर जाने से पहले इफ लगा दूं, करेक्ट। If मैं कंडीशन लिख दूं कि अगर एन की वैल्यू जीरो से बड़ी है तो ही मेरा प्रोग्राम इस पूरे do while वाले पार्ट तक पहुंचे।
यानी मैं डू वाले पार्ट तक जाऊं ही ना अगर इफ की कंडीशन अपने आप में फॉल्स है। आप सोचो अगर एन में जीरो आया तो क्या n greater than zero condition true होगी? नहीं होगी ना। सीधे कंट्रोल आ जाएगा इस पे, ये वाला पूरा पार्ट स्किप हो जाएगा और फैक्ट की क्या वैल्यू दिख जाएगी? फैक्ट की वैल्यू दिख जाएगी वन। लेकिन सोचिए मुझे एक एक्स्ट्रा इफ लेना पड़ा। क्यों लेना पड़ा? क्योंकि ये कोड वाइल के लायक है, ये do while के लायक ही नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि बॉडी हर बार अपन को नहीं चलानी है। अगर जीरो है एन तो हम नहीं चाहते हैं कि लूप की बॉडी चले। So this code is better develop using while compare to do while. Do while में करोगे तो कुछ एक्स्ट्रा करना पड़ेगा, जैसे मुझे एक्स्ट्रा करना पड़ा, मुझे लगाना पड़ा एक इफ स्टेटमेंट। अब अगर मैं रन करूं तो क्या जीरो हैंडल हो रहा है? बिल्कुल हो रहा होगा। अब अगर मैं जीरो दूंगा तो प्रोग्राम मुझे बोलेगा फैक्टोरियल इज वन, और अगर मैं जीरो से बड़ा कोई नंबर देता हूं जैसे फाइव, तो मुझे मिलेगा वन ट्वेंटी, राइट। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि अगर मैं इफ एल्स स्विच टर्नरी कुछ ना यूज करूं, सिर्फ do while से इस कोड को बनाना चाहूं और चाहूं कि जीरो भी हैंडल हो जाए तो अपन कैसे करेंगे? Put your answer in the comment section, I will check it out. ठीक, हमें बिना इफ के, बिना स्विच, बिना टर्नरी के सिर्फ do while use करके जीरो भी हैंडल करना है। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, डिस्कस करेंगे इसका सॉल्यूशन और डिस्कस करेंगे next popular loop which is called as for loop. Bye bye, see you, take care.